LTIMindtree Q एक रिजल्ट्स, मुनाफा पैंतीस दशमलव सात परसेंट बढ़कर एक हजार एक सौ इक्यावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए रहा। रेवेन्यू में दिखी मामूली बढ़त। LTIMindtree ने 17 जुलाई यानी सोमवार को मौजूदा वित्त वर्ष की पहली तिमाही के नतीजे जारी किए। कंपनी ने बताया कि जून तिमाही में उसका मुनाफा पैंतीस दशमलव सात फीसदी बढ़कर एक हजार एक सौ इक्यावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए रहा, जो इसके पिछले वित्त वर्ष की चौथी तिमाही में एक हजार एक सौ तेरह दशमलव सात करोड़ रुपए रहा था। LTIMindtree Q एक रिजल्ट्स भारतीय मल्टीनेशनल IT service और कंसल्टिंग कंपनी ने 17 जुलाई यानी सोमवार को मौजूदा वित्त वर्ष की पहली तिमाही के नतीजे जारी किए। कंपनी ने बताया कि जून तिमाही में उसका मुनाफा पैंतीस दशमलव सात फीसदी बढ़कर एक हजार एक सौ इक्यावन दशमलव पाँच करोड़ रुपए रहा, जो इसके पिछले वित्त वर्ष की चौथी तिमाही में एक हजार एक सौ तेरह दशमलव सात करोड़ रुपए रहा था। हालांकि सीएनबीसी टीवी 18 के पोल में कंपनी को एक हजार एक सौ चौरानवे करोड़ रुपए मुनाफा होने का अनुमान लगाया गया था। वित्त वर्ष 2024 की पहली तिमाही यानी अप्रैल से जून तिमाही में कंपनी की आय में मामूली बढ़त देखने को मिली है और यह तिमाही दर तिमाही आधार पर आठ हजार छह सौ इक्यानवे करोड़ रुपए से बढ़कर आठ हजार सात सौ दो करोड़ रुपए पर आ गई है। हालांकि सीएनबीसी टीवी 18 के पोल में कंपनी की आय आठ हजार सात सौ पैंतीस करोड़ रुपए पर रहने का अनुमान किया गया था। तिमाही दर तिमाही आधार पर पहली तिमाही में कंपनी की एबिटडा दो दशमलव एक फीसदी की बढ़त के साथ एक हजार चार सौ पचास दशमलव आठ करोड़ रुपए पर रही है, जबकि इसके एक हजार चार सौ अट्ठावन करोड़ रुपए पर रहने का अनुमान किया गया था। हालांकि पिछले वित्त वर्ष की चौथी तिमाही में कंपनी की एबिटडा एक हजार चार सौ इक्कीस दशमलव चार करोड़ रुपए पर रहा था। वहीं एबिटा मार्जिन तिमाही दर तिमाही आधार पर सोलह दशमलव चार फीसदी से बढ़कर सोलह दशमलव सात फीसदी पर रहा है। वित्त वर्ष 2024 की पहली तिमाही कंपनी की डॉलर में होने वाली आय एक हजार अट्ठावन दशमलव सात मिलियन डॉलर। वहीं सीसी रेवेन्यू ग्रोथ आधार पर शून्य दशमलव सात फीसदी के मुकाबले शून्य दशमलव एक फीसदी पर रही है। इस बीच LTIMindtree के शेयर सोमवार को एनएसई पर इकतालीस डॉट पचहत्तर रुपये यानी शून्य दशमलव आठ दो फीसदी की बढ़त के साथ पाँच हजार एक सौ चौंतीस दशमलव आठ पाँच रुपये के आसपास बंद हुआ। पिछले एक महीने में कंपनी के शेयरों में दो दशमलव चार आठ फीसदी की तेजी आई है। वहीं पिछले एक साल में इसके शेयरों का भाव उनतीस दशमलव एक नौ फीसदी बढ़ा है। वहीं तीन साल में इसमें एक सौ छब्बीस दशमलव आठ शून्य फीसदी की तेजी देखने को मिली है।